प्रश्कार दोस्तों आप सभी का सुवागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तो जो आज का वीडियो होने वाले वो खास कर उन लोग के लिए खास होने वाला है जिनके पास चार्ज भी राम है और 500 बाराम भी ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रेंज वा में बिल जाएगा तो भाई देर की इस बात की विजिट करो एंड अपने गेम को इंस्टाल करो दूसरी बात कि अभी देखा आपने हमें इंस्टाग्राम है तो भाई घर ख्या रहे हो भाई जाके जॉइन कर लो भाई तो बीना टाइम वेस्ट किये चली वीडियो को स्टा करते हैं कि यह बैटल फिल्ट री का पुरा सीक्वेंस जो कि 2011 को रिलीज किया गया था बैटल फिल्ट फॉर को रिलीज किया गया था ऑक्टूबर 2013 को आपकी प्लैटफॉर्म के लिए उपलब दे प्लेश्टेशन 4 एक्स बॉक्स एंड आपकी PC के लिए पिसेंस करते हो तो बैसिकली इसका जो ग्राफिक्स कॉलिटी बहुत ही ऑसम है और यह पूरा मिशन यह पूरा कैंपिंग का गेम है साथी साथी मल्टी प्लेयर भी दोस्तों तो अगर इस घिम को अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप मेरे वेबसाइट पे जा सकते हैं वहां से इससे इंस्टॉल कर सकते हैं बात करें इसके सिस्टम रिक्वार्मेंट की तो भाई इसका जो सिस्टम रिक्वार्मेंट है हुआ आपके 4GB राम में आराम से चल जाएगा तो यहां पर बैटल फिल्ट 4 का है वह मिनिमूम सिस्टम रिक्वार्मेंट आपको यहां पर बता द तो भाई इतना system requirement है इस game को आप smoothly खेल सकते हो and game का पूरा experience ले सकते हैं बढ़ते हैं हमारे second game के उपर so guys हमारा जो second game निकल क्या था उसका नाम है Far Cry 3 Far Cry 3 जो है दोस्तों वो एक first version shooting वीडियो गया में जिससे develop and publish किया गए यूविशोफ के द्वारा and को release किया गए 29th November 2012 को and जोस्तों ये सभी platform के लिए उपलब दे PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox and आपकी PC के लिए हमारा main character है उसका नाम जैसन रहता है and वो रूक आइलेंड जाता है अपने फिरंशार विकेशन मनाने and उसके भाई जो rally रहता है उसको pilot license मिलने खुशी में वो party मनाते रहता है तो होता क्या है दोस्तों कि वो party मनाते मनाते skydiving करता है and skydiving के साथ वो एक island में उतरते जहां वास नाम का एक बंदा रहता है जो जब ये land करते हैं उस island में तो सब इधर वदर हो जाते हैं दोस्तों and then after वास Jason के और कुछ उसके फ्रेंड्स को पकड़ लेता है जैसे वास के कपजे से छोड़ा के Jason जैसे तैसे वहां से निकलता है and then after यहां पर में स्टोरी स्टार्ट होता है यहां पर आप Jason वास के जो भी बेस रहते हैं उन सब आप वास को माना रहता है तो इस हिसाब से पुरा ओपन वर्ल का व्यू देखने को मिल जाता है and साथी साथ के जो ग्राफिक्स कॉलिटी भाई वो कता ही ओपी है and जो फार क्राई 3 का जो सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो भी कुछ ज्यादा नहीं है तो बेसिकली उस तो जो फार क्राई का जो मिनिममम सिस्टम रिक्वार्मेंट है जिसमें कि आप इस गेम को स्मूदली खेल सकते हो वो यहां पर रिविल कर देना चाहता हूँ राम की बात कर तो मिनिममम 4GB होना चाहिए ग्राफिक काट्स की बात कर तो इंटल को टुडियो में राम से चल जाएगा स्पेस की बात करें तो मिनिममम आपके पास 10GB के असपास स्पेस खाली होना चाहिए आपके PCI लापटॉप पे तो अगर आपको इस गेम को भी अगर आपको इस्टॉल करना है तो कूत पान के मेरे वेबसाइट पर जाए करेंद ऐस आपको इस गेम को स्टॉल कर सकते है तो वेल गाईस बढ़ते हैं हमारे तर्ड गेम के उपर जिए अ उसका नाम है वास दोग के बारे मैं आप मेरे से जादा अच्छे तरीकस जानते हैं तो फिर भी यहां पर मैं थोड़ा एक्स्प्लेइन कर देना चाहता हूं यहां पर आपको मिशन कंपलीट करना रहता है और जो हमारा गेम का जो मैप है उस्प्राइबट कंपनी उसे डवलब कर से सभी चीज कंट्रोल होती है कि कौन आदमी कहां पर है पूरे CCTV क्यामरा पूरे पूरा सिटी इस OS से कंट्रोल होता है और जो कंपनी रहती है वो इस जितने भी डीटेल्स रहती है वो दूसरे कंपनी को सेल आउट कर देती है यहां पर दिखाया जा रहे कि आपका जितना भी डीटेल से वो सभी प्राइवेट है बट वो प्राइवेट नहीं है तो यहां पर हमारा प्रोटेगनिस्ट रहता है उस एडम प्रियस रहता है वो हाइली इसके लिए ग्रेट हैट है कि शहर के किसी भी एलेक्रोनिक डिवा अधिक से उसका क्या कहना मतलब कुरता भाल के में नाचू ऐसा गेम का ग्राफिक से आप वीदर वीदर सेटी को एक्स्प्लोर कर सकते हो घूम फिर सकते हो मतलब पूरा यार आपको ओपन वर्ल्ट सिर्टी का यहां पर पूरा एक्सप्रियस दिखने को मिलने वाला है जो मिनिम्म सिस्टम रिक्वारमेंट है वह में बता दू रैम की बात कर तो मिनिम्म फोर जबी होना चाहिए ग्राफिक कार्ड मिनिम्म आपके वास फांसो बाना में नीड एंड दुस्तों प्रोसेसर की कूत फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ एंड वेबसाइट कलेंगा आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो जल्दी जाके इस गेम को स्टॉल कर लो एंड वाल कैस बढ़ते हैं हमारे फोर्थ गेम के उपर निकल के आता है उसका नाम है जीटी फाइफ पाइफ के फैन ह तो प्लीज एक लाइक और एक शेर करके जरूर जाना तो यहां पर मैं ग्टी फाइफ के बारे में थड़ा आपको एक्स्टार गेम के दुवारा इस गेम को रिलीस किया गया था दोस्तो 17 सेप्टेंबर 2013 को और बिसिकली इसमें आप सिंगल प्लेयर भी खेल सकते हैं और अप्शन्स मिल जाते हैं और बिसिकली पूरा ओपन वर्ल्ड गेम है यहां पर आपको मिशन कंपलीट करने रहते हैं और आफ्टर मिशन आप सिटी में इधर विदर भटक रख सकते हैं सबसे बात कि इस गेम का जो ग्राफिक्स हो वो कताई ओपी ग्राफिक्स है मतलब अपनी पीसी में भी खेल सकते हो तो वेल गाइस इस गेम को जो मिनिममम सिस्टम रिक्वारमेंट है वहां पर में रिविल कर देना चाहता हूं राम की बात करतो फोड भी होना चाहिए अग्राफिक काट्स की बात करतो लिए नीड हो नीड है एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें इंटर कोट्यू में अराम से चल जाएगा स्पेस की बात करें तो भाईया नाइंटी जीबी की आसपास पेस खाली होना चाहिए इस गेम को इस बढ़ते हैं हमारे फिफ्ट गेम की उपर फिफ्ट गेम निकल के आता है उसका नाम है मैक्स पैन 3 अगर आपने मैक् गेम को खेलो तब जा के मैक्स पैन 3 में आओ क्योंके अधी बात कलेते मैक्स पैन 3 की तो अब कुछ लोग बोलेंगे थोड़ेना 4G वाला गेम है भाई तो दो जीवी में चलेगा तो अगर आप स्मूधली गेम को हाई ग्राफिक्स में खेलना चाहते हो तो मैक्सपेंथरी आपके लिए ही परना है भाया जी तो यहां पर मैक्सपेंथरी आपका एक थर्ड पर्चन शूटिंग वीडियो में जिसे डवलप किया गया हमारे चाहिते रॉकस्टार स्टूडियो के द्वारा और यसे पब्लिश्ट भी किया गया रॉक्सटार गेम के में 15 2012 को और अल्मोस्ट यह सभी प्लाटफोर्म के लिए प्लेस्टेशन द्री एक्सबॉक्स आपके विंडोस के लिए और वेल के इस गेम में आपको करना क्या रहता है यहां पर आप मिशन को कंप्लीट करना रहता है यहां पर आपको एक्सपरियेंस देखने को मिल जाता है संब्सक्राइब सबक्राइब गयünde सिस्टम को मिल जाता है तो मिनमूम स स्सिटम रिकॉर्मेंट गया मिर्याफिक कर दynnो चाहता हूं राय्म की बात करें तो मिन मंस्टमन होना च्यbdy ग्राफिक काड्स की बात करें तो यहां पर आपके पास 500 बारें भी ग्राफिक काड्स होना चाहिए आपके PCI लैप्टॉप पे और प्रोसेसर की बात करें तो इंटल को टुड्यू में अराम से चल जाएगा अगर आपको इस गेम को इस गेम को इस गेम के उपर इसका नाम है उसका नाम है अगर आपने ब्लाक ओपस वन को नहीं कहला तो भाहिए आपको स्टोरी लिन समझ में नहीं आएगा तो इसलिए पहले खेलना तब जाके ब्लाक ओपस 2 को आप इंस्टॉल करना तो यहां पर में प्लापस 2 के बार में थोड़ा पता देना चाहता हूँ दोस्तों आपको दो मोड की बात तो यहां पर आपको दो मोड मिलते हैं एक सिंगल प्ले एक मिलता है तो इस गेम में आपको पुरा ओपन वल्ड व्यू मिलता है आप ओपन वल्ड का यहां पर experience का लुफ्ट उठा सकते हो गेम का जो minimum system requirement है वो यहां पर मैं reveal कर देना चाहता हूँ RAM की बात करें तो आप इससे 2GB में भी खेल सकते हो बट आप अगर अच्छा experience लेना चाहते हो तो 4GB RAM minimum आपकी PCI laptop पे होना चाहिए RAM की बात करें तो 4GB होना चाहिए ग्राफिक कार्स की बात करें तो minimum 512 में नीड है and दोस्तों processor की बात करें तो code टूडियो में आप से चल जाएगा पेस की बात करें तो minimum 12GB के आप सपस पेस खाली होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए यहां पर आपको missions को complete करना रहता है मतलब यहां पर आपको पूरा wild life का पूरा सब्सक्राइब करें तो यह सिंगल प्लेयर भी हैं मैल्टी प्लेयर भी है एंड गेम अलमुस्ट सभी प्लाटफोर्म के लिए प्लेशेशन 3 एक्सपोक्स प्लेशेशन 4 एंड आपके PC के लिए और सबसे बात यह दो ग्राफिक कॉलिटी है वो कता ही ओपी ग्राफिक इस गेम को खेलने के लिए तो इस गेम को भी अगर आपको इस्टॉल करना है अपने PCA लापटोप पर तो कूत फान के मेरे वेबसाइट पे जाओ और अपने गेम को इस्टॉल कर लो अक्टूबर 25, 2013 को साधी सथ गेम मोड की बात करते हैं आपको सिंगल प्लेयर साधी सथ मुल्टी प्लेयर भी मिल जाता है और अल्मोस्ट इस सभी प्लैटफॉर्म के लिए आपके उपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सकते हैं साधी साथ अपने PC में भी खेल सकते हैं गेम में जो system requirement है वो काफी काम है मतलब अगर आप अच्छे experience के साथ इसे खेलना चाहते है तो अगर इसे आप 2GB RAM में भी खेल सकते बट इसे आप थुड़ा अच्छा experience smoothly खेलना चाहते तो minimum आपकी पास 4GB RAM होना चाहिए तो यहाँ पर जो recommended system requirement है वो यहाँ पर में रिवील कर देना चाहते हो RAM की बात करें तो minimum 4GB होना चाहिए प्रोसेसर की बात करें इंटल को तो यह चल जाएगा वीडियो गेम है जिसे develop and publish किया गया Ubisoft के द्वारा और साथी साथ इस गेम को रिलीस किया गया था 29th October 2013 को आप इसे PlayStation 3 Xbox और पीसी के लिए भी खेल सकते हो साथी साथ इस गेम के बारे में थोड़ा मैं एक्सप्लोर कर सकते हो साथी साथ यहाँ पर आपको अलग टाइप के हैं आप दोस्तों पूरा ओपन वर्ल्ड बेस ए और इसका जो ग्राफिक्स है गेम का वो काफी ओप अभी है और बवलयकर इस गेम के जो सिस्टम रिक्वारमेंट है इंग्छाइन यहाँ पर मैं रिफिल करता हूं, वह चौंग इस के इस लिएपी पांस बारे मिनिरे है अन दसकतों प्रोस्वेसर की बात करें तो इंटल का i3 का प्रोसेसर आपके PC या लापटॉप पे होना चाहिए स्पेस की बात करें तो 30GB के आसपा स्पेस खाली रखना इस गेम को खेलने के लिए इस गेम को रिलीस किया गया था तब 15th November 2013 को बिसिकली यह अपके सभी प्लाटफॉर्म के लिए प्लेशेशन 4, Xbox और आपके PC के लिए साथी साथ में इस गेम के बारे में और बता देना चाहता हूँ इस गेम में आपको टोटली रेसिंग करना रहता है यहाँ पर आपको missions complete करने रहते हैं जैसी इस गेम को मैं बता दू इस गेम को जो map है वो टोटली आपको open world का view देता है ठिलाने के लिए आपके PCI laptop पे कितना system requirement होना चाहिए और यहाँ पर में बता देना चाहता हूँ RAM की बात करे तो minimum 4GB होना चाहिए ग्राफिक कार्स की बात करें तो minimum 500 बाराम भी नीड है और दस तो प्रोसेसर की बात करें तो intel code to do में गेम आराम से चाल जाएगा space की बात करें तो minimum 10GB के आसपास space खाली होना चाहिए आपकी PCI laptop है तो अगर इस गेम को भी आगर आपको खेलना है या install करना है तो बाई कूत फान के मेरे website पर जाओ और इस गेम को install कर लो तो वैल गाईस बस यही कुछ 10 गेम थे आपके 4GB RAM वाले PC के लिए प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि बाई इन 10 इन टॉप 10 गेम में से आपका फेवरेट कौन सा है आप कौन सा गेम अभी डाउलोड करने वाले हो तो तो आज की वीडियो बस इतना ही था आई होप दूस्तों कि यह वीडियो पसना है वीडियो पसना है वीडियो को लाइक करो शेयर को और सब्सक्राइब करो अपने फ्रेंड्स के शेयर करो जो जिनके पास 4GB RAM वाला PC है और वो गेम्स खेल नहीं पा रहे हैं भाई उनको बताओ कि भाई तुम यह गेम्स खेल सकते हो तब तक के लिए मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखना और पडिवारा ख्याल रखन साथी साथ अपनी गल्फरेंड़ ख्याल हैं तब तक लिए जैहिन जैभाराइब